Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 23 December 2023 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोर देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश ने ओपेक संगठन को छोड़ दिया है? तो अभी हाल ही में अंगोला देश के द्वारा ओपेक संगठन को छोड़ने का फैसला लिया गया है। क्यों छोड़ा है अंगोला ने ओपेक को? तो अंगोला और ओपेक के बीच कुछ मतभेद हो रहे थे, जिसके कारण अंगोला ने ओपेक संगठन को छोड़ने का फैसला लिया है। अंगोला 2007 में ओपेक संगठन का सदस्य बना था। इससे पहले 2019 में भी एक खबर आई थी कि कतर ने ओपेक संगठन को छोड़ दिया है, यानी 2019 में कतर के द्वारा ओपेक संगठन को छोड़ा गया था। अब यहां पर बात आ रही है ओपेक की, तो ओपेक के बारे में कुछ बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों, ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ओपेक का फुल फॉर्म होता है organisation of petroleum exporting countries. इसको आप एक बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा। एक बार मेरे साथ बोलिएगा, organisation of petroleum exporting countries. तो यह इसका फुल फॉर्म होता है। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना, तो वहां पर इसका मुख्यालय है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 14 सितंबर 1960 को इसकी स्थापना हुई थी। कहां पर इसकी स्थापना हुई थी? तो इराक की कैपिटल बगदाद में इसकी स्थापना हुई थी। दोस्तों, जब इसकी स्थापना हुई थी तब इसके पांच सदस्य थे। वो कौन-कौन से थे? ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला। तो इन पांच देशों ने ओपेक की स्थापना की थी। और दोस्तों, ओपेक ऐसे देशों का संगठन है जो तेल का निर्यात करते हैं। दुनिया के कच्चे तेल का लगभग 40% उत्पादन इन ओपेक देशों के द्वारा किया जाता है। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं ओपेक के सदस्यों की। तो ओपेक के कौन-कौन सदस्य हैं? Algeria, Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Congo Republic, Saudi Arab और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई और वेनेजुएला। यहां पर बात आ रही थी अंगोला की, तो अंगोला अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। यहां पर आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं, ये है अंगोला। कैपिटल अगर आपसे पूछा जाए अंगोला की क्या है, तो वो है लुआंडा। यहां पर आप देख सकते हैं ये है अंगोला की कैपिटल। दोस्तों, यहां पर बात आई है अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, तो इससे रिलेटेड पॉइंट आप याद रखिएगा कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट से कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा, ये तीनों रेखाएं गुजरती हैं। दोस्तों, आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर जाना है, Studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा। इस चैनल को ज्वाइन करना है तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप पर आपको Ebook, Test Series, PDF और डेली क्विज मिल जाएंगे। पीडीएफ की बात करें तो Monthly Current Affairs की पीडीएफ मिल जाएगी दोनों माध्यम में, यानी हिंदी और इंग्लिश में।
लूसेंट की पीडीएफ मिल जाएगी, टॉपिक वाइज current affairs की पीडीएफ और जो मैराथन क्लास की पीडीएफ है ये सभी उपलब्ध है ऐप पर, तो आप इनको वहां से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों Ebook जो है दोनों माध्यम में है, हिंदी और इंग्लिश में, तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप ऐप से प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो देखिए दोस्तों, भारत में एक परंपरा है कि गणतंत्र दिवस पर भारत दूसरे देश के राष्ट्राध्यक्ष को आमंत्रित करता है मुख्य अतिथि के रूप में। तो 2024 के लिए भारत ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन को आमंत्रित किया था, लेकिन उन्होंने आने से मना कर दिया। फिर इसके बाद अब फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन को आमंत्रित किया था, तो अब वो गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में भारत के मुख्य अतिथि होंगे। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को आप नोट जरूर कर लीजिएगा। इससे पहले एक और महत्वपूर्ण घटना हुई थी दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी फ्रांस में जो 14 जुलाई को वेस्टल डे परेड होती है उसमें मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे। तो 2023 में प्रधानमंत्री मोदी जी वेस्टल डे परेड में मुख्य अतिथि बने थे और अब 2024 में गणतंत्र दिवस समारोह में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन मुख्य अतिथि बनेंगे। गणतंत्र दिवस के पिछले कुछ मुख्य अतिथि डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि 2023 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे, तो मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी थे। 2021 और 22 में कोई भी मुख्य अतिथि नहीं रहा है क्योंकि कोविड नाइन्टीन महामारी चल रही थी। 2020 में ब्राजील के उस समय के राष्ट्रपति जायर बोल्सनारो आए थे। 2019 में साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा आए थे और 2018 में सभी 10 आसियान देशों के नेताओं को आमंत्रित किया गया था। तो ये गणतंत्र दिवस के पिछले कुछ मुख्य अतिथि हैं। फ्रांस के बारे में कुछ बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, राष्ट्रपति हैं एमेनुअल मैक्रोन, प्रधानमंत्री हैं एलिजाबेथ वॉर्न। दोस्तों ये आप यूरोप महाद्वीप देख पा रहे हैं, यहां पर स्थित है फ्रांस। ठीक है, तो ये फ्रांस की लोकेशन है। देखिए दोस्तों, बात आई है फ्रांस की, तो फ्रांस से हमारे देश के संविधान में क्या लिया गया है? तो भारतीय संविधान में गणतंत्रात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श का सिद्धांत लिया गया है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। कुछ इंटरनेशनल current affairs भी डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रांस में अभी हाल ही में तमिल कवि तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है और कहां पर किया गया है? तो सरगेई शहर है फ्रांस का, वहां पर इस प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है। 10 वर्षों के बाद माली में संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन ऑफिशियली तौर पर समाप्त कर दिया गया है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र में गाजा युद्ध विराम की मांग वाले प्रस्ताव के पक्ष में अभी हाल ही में मतदान किया था। चीन ने विश्व के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु रिएक्टर का अभी हाल ही में अनावरण किया है।
अमेरिका के कोलोराडो की अदालत ने डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रपति पद के लिए अभी कुछ समय पहले अयोग्य ठहराया है। रूबेन आजार भारत में इजराइल के नए एम्बेसडर बने हैं। चाइना ने पृथ्वी पर सबसे गहरी लैब लॉन्च की है। 2023 में सबसे अधिक अफीम उत्पादक देश कौन बना है? म्यांमार। तो म्यांमार ने अफगानिस्तान को भी पीछे छोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला पहलवान ने कुश्ती से संन्यास ले लिया है? आंसर हो जाएगा साक्षी मलिक ने। तो साक्षी मलिक ने कुश्ती से संन्यास लेने की अभी हाल ही में घोषणा की है। दोस्तों याद रखिएगा कि साक्षी मलिक ने 2016 के रियो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। साक्षी मलिक की कुछ उपलब्धियां डिस्कस कर लेते हैं। तो उन्होंने 2014 में राष्ट्रमंडल खेलों में सिल्वर मेडल जीता था, 2016 में रियो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल, 2018 में ऑस्ट्रेलिया राष्ट्रमंडल खेल में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था और 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो ये है साक्षी मलिक की कुछ प्रमुख उपलब्धियां। दोस्तों साक्षी मलिक के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? हरियाणा के रोहतक में। कब हुआ था इनका जन्म? 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को। 2009 में इन्होंने एशियाई जूनियर विश्व चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था और 2010 में विश्व जूनियर चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। 2013 में इन्होंने राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो ये भी इनकी महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं। बात आई है स्पोर्ट्स की, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए इंडियन स्ट्रीट प्रीमियर लीग में मुंबई टीम के मालिक कौन बने हैं, तो अमिताभ बच्चन बने हैं। अभी हाल ही में अंडर 19 एशिया कप किसने जीता है? तो बांग्लादेश ने जीता है। किसको हरा करके जीता है? यूएई को हरा करके जीता है। अभी हाल ही में आईपीएल की नीलामी हुई है, तो इस नीलामी में आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? Mitchell Starc. तो इन्हें 24.75 करोड़ रुपए में केकेआर की टीम ने खरीदा है। मिचेल स्टार्क की बात आई है तो ये किस देश के क्रिकेटर हैं? तो यह ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। खेलो इंडिया पैरा गेम्स अभी हाल ही में आयोजित किए गए हैं नई दिल्ली में, तो इसमें पहला स्थान किसने हासिल किया है? हरियाणा ने। हरियाणा ने 40 गोल्ड मेडल जीते हैं, उनतालीस सिल्वर मेडल और 26 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। दोस्तों अभी हाल ही में आईटीएफ विश्व चैंपियन खिताब की घोषणा की गई थी 2023 के लिए। तो 2023 में आईटीएफ विश्व चैंपियन खिताब नोवाक जोकोविच और आर्याना सबलेंका को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के नए स्ट्रेन जे एन फर्स्ट को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट किसने घोषित किया है? आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कोरोना के नए स्ट्रेन जे एन फर्स्ट को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट घोषित किया है। तो अभी हाल ही में ये न्यूज में भी रहा है जे एन फर्स्ट, तो ये तेजी से फैल रहा है। तो इसको देखते हुए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसे वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट घोषित किया है। दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए जे एन फर्स्ट का पहला केस कहां आया था, तो पहला केस आया था अमेरिका में। कब आया था? सितंबर 2023 में। भारत में पहला केस कहां आया था? केरल में। तो ये कुछ बेसिक जानकारी है, इसे आप नोट कर सकते हैं। बात आई है यहां पर डब्ल्यू एच ओ की। तो डब्ल्यू एच ओ क्या है? संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है और यह एक अंतर सरकारी संगठन है। कितने सदस्य हैं? एक सौ चौरानबे। मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और भारत में इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? तो 7 अप्रैल 1948 को। महानिदेशक कौन है? डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम घेब्रियस। दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम घेब्रियस किस देश के हैं। 7 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। तो ये बेसिक जानकारी है डब्ल्यू एच ओ के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कितनी विरासत परियोजनाओं को यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2023 मिला है? आंसर हो जाएगा 6। तो अभी हाल ही में दोस्तों भारत की 6 विरासत परियोजनाओं को यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2023 दिया गया है। दोस्तों, सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2023 की घोषणा की गई है। इसमें भारत की 6 विरासत परियोजनाओं को शामिल किया गया है। अब वो 6 विरासत परियोजनाएं डिस्कस कर लेते हैं। तो उत्कृष्टता का पुरस्कार दिया गया है अमृतसर में रामबाग गेट को, और फिर विशिष्टता का पुरस्कार दिया गया है केरल के कुन्नमंगलम भगवती मंदिर में स्थित कर्णिकारा मंडपम को। फिर मेरिट का पुरस्कार दिया गया है हरियाणा के गुरुग्राम में चर्च ऑफ एपिफेनी और मुंबई में David Sassoon library of reading room और नई दिल्ली में बीकानेर हाउस। तो इनको मेरिट का पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा पंजाब में पीपल हवेली और काठमांडू में सिकानी छैन को special recognition for sustainable development से सम्मानित किया गया है। तो ये पुरस्कार आप नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों एक और महत्वपूर्ण पुरस्कार दिया गया है, वो पुरस्कार दिया गया है केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट को, जो कि बेंगलुरु में है। तो इस एयरपोर्ट के टर्मिनल 2 को दुनिया के सबसे खूबसूरत एयरपोर्ट में से एक माना गया है और इस प्रकार यह सम्मान प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय एयरपोर्ट है। दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं यूनेस्को के बारे में। तो यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। स्थापना कब हुई थी? 16 नवंबर 1945 को। मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में। सदस्य कितने हैं? 193। इसका उद्देश्य क्या है? तो सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और उन्हें उम्र भर सीखने के लिए प्रेरित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में। तो दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठवां संस्करण तमिलनाडु में होगा। अगर आपसे पूछा जाए कि पांचवा संस्करण किस राज्य में हुआ था, तो पांचवा संस्करण मध्य प्रदेश में हुआ था।
दोस्तों, छठवां संस्करण कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो 19 से 31 जनवरी 2024 तक। कितने शहरों में इसका आयोजन किया जाएगा? तो चार शहरों में इसका आयोजन किया जाएगा। कौन कौन से शहर हैं? चेन्नई, त्रिची, मदुरै और कोयम्बतूर। तो इन चार शहरों में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। दोस्तों, इसके जो पिछले पांच संस्करण हुए हैं तो पहला संस्करण दिल्ली में हुआ था। कब हुआ था? 2018 में। फिर दूसरा संस्करण पुणे में हुआ था और फिर तीसरा संस्करण गुवाहाटी में, चौथा संस्करण पंचकुला में और पांचवा संस्करण भोपाल में हुआ है। दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 का आयोजन मध्य प्रदेश में हुआ था, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन जो खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 आयोजित किए गए थे, इसमें पहला स्थान किसने हासिल किया था? महाराष्ट्र ने। दूसरा स्थान हरियाणा ने, तीसरा स्थान मध्य प्रदेश ने। दोस्तों, आगामी खेल प्रतियोगिताएं डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि 2024 का ओलंपिक किस देश में आयोजित किया जाएगा, तो फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। तो फ्रांस के पेरिस में 2024 का ओलंपिक आयोजित किया जाएगा। 2028 का लॉस एंजल्स अमेरिका में और 2032 का ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। शीतकालीन ओलंपिक की बात करें तो 2026 का शीतकालीन ओलंपिक मिलान और कार्टिना इटली में आयोजित किया जाएगा। ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल की बात करें तो 2026 में यह डकार सेनेगल में होगा। एशियन गेम्स की बात करें तो 2026 आइची नागोया जापान में किया जाएगा, 2030 में दोहा कतर में और 2034 में रियाद सऊदी अरब में किया जाएगा। फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो 2026 में इसका आयोजन कनाडा, मैक्सिको और अमेरिका में किया जाएगा। क्रिकेट विश्व कप की बात करें तो 2027 में इसका आयोजन साउथ अफ्रीका, नामीबिया और जिम्बाब्वे में किया जाएगा। दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो 38वें नेशनल गेम्स हैं ये किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली लाइव सुनवाई किस राज्य के हाई कोर्ट में की गई है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो अभी हाल ही में 21 दिसंबर को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं रवि मलिमत, तो उनके द्वारा लाइव वीडियो पर सुनवाई का शुभारंभ किया गया है। इस पायलट प्रोजेक्ट के तहत जबलपुर जिले की पाटन और सिहोरा की अदालतों को शामिल किया गया है। दोस्तों, पाटन और सिहोरा के बाद जल्द ही पूरे प्रदेश की सभी निचली अदालतों की सुनवाई लाइव की जाएगी, यानी कि हाईकोर्ट में अगर कोई सुनवाई होनी है तो वो लाइव सुनवाई हो। ग्वालियर में 2023 में प्रथम डिस्कस कर लेते हैं। तो देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन सेल बस की शुरुआत कहाँ हुई है? दिल्ली में। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ स्थापित किया गया है? बेंगलुरु में। भारत का पहला निर्माण नवाचार केंद्र केरल राज्य में स्थापित किया गया है। इनक्यूबेशन सेंटर केरल में स्थापित किया गया है। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज हैदराबाद तेलंगाना में स्थापित किया गया है। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र तमिलनाडु में। पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस सेवा की शुरुआत लेह लद्दाख में की गई है। ट्रांसजेंडरों के लिए समर्पित भारत की पहली ओपीडी की शुरुआत दिल्ली में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में 10 ब्लैक टाइगर हैं, यह किस राज्य में स्थित है?
आंसर हो जाएगा ओडिशा। तो देखिए दोस्तों, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व ओडिशा राज्य में स्थित है और यहाँ पर 10 ब्लैक टाइगर हैं। ये जानकारी किसने दी है? तो हमारे देश के केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री हैं अश्विनी कुमार चौबे जी। तो उनके द्वारा राज्यसभा में ये जानकारी दी गई है। तो इसमें कहा गया है कि देश में कुल 10 मेलानिस्टिक बाघ यानी काले बाघ मिले हैं और ये सभी बाघ ओडिशा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में है। तो अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 के अनुसार जो सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है वहां पर 16 बाघ पाए गए हैं, जिसमें से 10 मेलानिस्टिक टाइगर हैं यानी काले बाघ हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीआईसीआई बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी ईडी कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा संदीप बत्रा। तो अभी हाल ही में आरबीआई के द्वारा आईसीआईसीआई बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी ईडी के लिए संदीप बत्रा की दोबारा नियुक्ति को मंजूरी दे दी गई है और उनकी यह जो नियुक्ति होगी ये 2025 तक। आज का अंतिम प्रश्न है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 दिसंबर को हर साल राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। अब सवाल आता है कि यह दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? तो प्रसिद्ध गणितज्ञ हैं श्रीनिवास रामानुजन, तो उनकी याद में 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। शुरुआत कब हुई थी? 2012 में। और याद रखिएगा कि 2012 को राष्ट्रीय गणित वर्ष भी घोषित किया गया था। चलिए दोस्तों, अब हम कल के Current Affairs को एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे एक क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? संजय सिंह। किस राज्य में निमोनिया से निपटने के लिए सांस अभियान 2023-24 शुरू किया गया है? मणिपुर। हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है? संजीव को। प्रथम विश्व ओडिशा भाषा सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? भुवनेश्वर में। कुनो वन महोत्सव का प्रथम संस्करण किस राज्य में किया जाएगा? मध्य प्रदेश में। रक्षा मंत्रालय ने Mazagon dockyard ship builders limited के साथ कितने अपतटीय गश्ती जहाजों की खरीद के लिए अनुबंध किया है? छह। विश्व बास्केटबॉल दिवस कब मनाया जाता है? 21 दिसंबर को। Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah ने किस देश के अमीर के रूप में शपथ ली है? कुवैत। साल्टन सागर किस देश में स्थित है जहां लिथियम की खोज की गई है? अमेरिका। पुरुष वर्ग में आईटीएफ विश्व चैंपियन का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम देश और उनके राष्ट्रीय खेल डिस्कस करेंगे। जैसे अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है बेसबॉल, इंग्लैंड का क्रिकेट, ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट, मलेशिया का बैडमिंटन। भारत का क्या है राष्ट्रीय खेल? तो दोस्तों, हम सभी लोग जानते हैं कि भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, लेकिन यहां पर आप याद रखिएगा, अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर देखेंगे तो आपको भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं दिखेगा। और 2017 में एक आरटीआई लगा करके खेल मंत्रालय से भी पूछा गया था कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है, तो इसमें खेल मंत्रालय ने यह कहा था कि भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है।
तो अगर आपको ऑप्शन में मिलता है तो हॉकी पर लगा दीजिएगा, और अगर ये ऑप्शन आता है कि कोई नहीं है तो इस पर भी आप लगा सकते हैं। पाकिस्तान का हॉकी है राष्ट्रीय खेल, स्पेन का सांड युद्ध है और ब्राजील की बात करें तो इसका राष्ट्रीय खेल है फुटबॉल। तो ये है कुछ प्रमुख देश और उनकी राष्ट्रीय खेल। यह इसका पार्ट फर्स्ट होगा, अगला पार्ट कल डिस्कस करेंगे। दोस्तों, कल के current affairs में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि लोकटक झील किस राज्य में स्थित है, तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर मणिपुर बताया हुआ है, तो इसका राइट आंसर भी मणिपुर है। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज का क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।